Hello everyone, welcome back to another episode of my YouTube channel. So आज हम बनाने जा रहे हैं अरबी की बहुत ही टेस्टी और सब्ज़ी भी है, एक तरह से उसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं और चाहें तो आप उसको ऐसे भी खा सकते हैं। सो, हमने लिए थोड़ी सी अरबी, ये पाइया अरबी है 250 ग्राम्स, इसको हम बॉईल करेंगे। कुकर में मैंने डाला पानी, जितनी पानी में डूब जाए उतना ही पानी डालना है। ये बॉईल हो गई अच्छे से, इसको हमने निकाल लिया। ठंडा करने के बाद इसको गरम-गरम नहीं छीलना, थोड़ा सा ठंडा, जैसे आलू को थोड़ा ठंडा करके छीलते हैं वैसे ही हम इसको छील लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से इसके छिलके निकल जाते हैं। इसका फ़ायदा ये है बॉईल करने का कि अरबी हाथों में नहीं लगती, क्योंकि अगर कच्ची अरबी हम छीलने जाएंगे तो पहले हाथों में सरसों का तेल लगाना पड़ता है, जिससे अरबी ईचिंग करती है हाथों में। तो इसीलिए मैंने इसको बॉईल कर लिया ताकि ये ईचिंग ना करे और ये अच्छे से छिल जाए हमारी अरबी। सो अरबी हमने छील के इसको काट लिया, जैसे फ्रेंच Fries होते हैं वैसे हमने काट लिया। अब रखा हमने एक पैन, पैन में डाला ऑयल, ऑयल में डाला जीरा। जैसे ही जीरा हमारा पकता है, थोड़ा सा ब्राउन हो जाता है, हम उसमें डालेंगे अरबी जो हमने काट के रखी थी फ्रेंच Fries या फिंगर Fries वाले शेप में। इसको हम करेंगे थोड़ा फ्राई, कम सेक पे नहीं, मतलब मीडियम सेक पे हम फ्राई करेंगे। बहुत तेज़ पे करेंगे तो लग जाएगी, नीचे जल जाएगी, वो टेस्ट नहीं आएगा अच्छा, उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो ये हमारी अरबी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब बारी आती है इसमें कुछ मसाले डालने की। सबसे पहले हम डालते हैं ये खड़ी मिर्ची। ये मैंने हरी मिर्ची को हाफ़ कर लिया है बीच में से और इसमें डाल लिया है। जब ये फ्राई होगी और मिर्ची भी साथ में फ्राई होगी तो इसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। अब बारी आती है सूखे मसाले डालने की। अब मैं ऐड कर रही हूँ इसमें नमक एज़ पर आर टेस्ट, जितना भी आपको मतलब ऑब्वियसली कम ही डालेंगे जो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली है। नमक डाला, फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी ये कश्मीरी लाल मिर्ची और हल्दी एज़ पर आर टेस्ट। सब चीज़ें हम टेस्ट के अकॉर्डिंगली ही ऐड करते हैं। तो हमने ये ऐड करके इसको अच्छे से चलाना है। ये थोड़ी सी मैंने डाली अजवाइन। अजवाइन हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है और एक बड़ा अच्छा फ्लेवर देती है ये अरबी में। तो हम इसको करेंगे अच्छे से फ्राई, और फ्राई करते करते मतलब ये ऐसे फ्राई होनी चाहिए ताकि अच्छे से उसका गोल्डन कलर आ जाए। ये मैंने थोड़ा सा ऐड किया अमचूर, थोड़ा सा खटास देने के लिए, या नींबू भी ऐड कर सकते हैं, अमचूर भी ऐड कर सकते हैं, जो आपको चीज़ ठीक लगती है। इसको हमने निकाल लिया एक बोल में ताकि थोड़ी सी ये ठंडी हो जाए। अब हम उसी जिस पैन में हमने अरबी को फ्राई किया था उसी पैन में थोड़ा सा और ऑयल ऐड करके मैंने ये प्याज लिए हैं जिनको मैंने स्लाइस्ड कर लिया, लंबा लंबा काट लिया। इन प्याज को हम कम सेक में फ्राई करेंगे ताकि इनका जो रॉ टेस्ट होता है ना, क्रंची टेस्ट होता है, वो थोड़ा सा सटल हो जाए और ये बहुत ही टेस्टी लगेंगे जब हम उसके अंदर इसको ऐड करेंगे। तो ये हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं प्याज। देखिए इसका कलर चेंज हो गया, ट्रांस हल्के से ट्रांसलूसेंट हो गए हैं ये। अब इन प्याज में हम ऐड करेंगे वो अरबी जो हमने अभी फ्राई की थी मसालों के साथ। अब इन दोनों को इकट्ठे दो दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे ताकि दोनों की आपस में मेल-जोल हो जाए, यानी एक दूसरे के साथ मर्ज हो जाए। तो ये हमारी टेस्टी सी शानदार सब्जी रेडी है। इसको चाहे तो परांठे के साथ खाइए, नहीं तो इसको एज it is भी खा सकते हैं। Thank.